नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग, आप लोग देख रहे हैं Pomtoy Anurag YouTube channel. दोस्तों, कई बार लोग बस ऐसा सोचते हैं कि अगर पॉटी से खून आए तभी ये डेंजरस हो सकता है dog के लिए, लेकिन दोस्तों अगर आपके dog का पॉटी काला आ रहा है तो वो भी डेंजरस हो सकता है। आज के इस वीडियो में मैंने सोचा कि आप लोग एक प्यार से बहुत दिन सोच करके और बहुत डिसाइड करके एक प्यारा सा पप्पी लाते हो या फिर एक dog लाते हो और बाद में वो black potty करने लगता है, आप लोग ध्यान नहीं देते हो तो उसका लीवर, किडनी, इंटेस्टाइन इस सब में प्रॉब्लम आ जाता है और बाद में प्यारे से पप्पी की जान चली जाती है। तो आज मैं आपको बतलाऊंगा कि अगर आपके dog को black potty हो रहा है तो ये कारण क्या हो सकता है और आपको यहाँ पर क्या करना चाहिए। तो दोस्तों, मैं वीडियो स्टार्ट होने से पहले आपको एक बेहतरीन ऑफर के बारे में बतलाना चाहता हूँ। दोस्तों, आपके dog के लिए, पपीज़ के लिए काफ़ी हेल्पफुल ये रहेगा। दोस्तों, petvit के बारे में आप लोग जानते ही होंगे, इसका बहुत सारा प्रोडक्ट आता है, जैसे कि शैम्पूज़ है जो मैं यूज़ करता हूँ और इसका जो Wipes है जो सबसे ज़्यादा मुझे पसंद आया है। ये सब बहुत ही महंगे प्रोडक्ट्स हैं, 300-400 के हैं। तो ये सब अभी ऑफर में चल रहा है और मात्र 99 रुपीज़ में आप लोग परचेज़ कर सकते हो। इसके विटामिन आते हैं, सप्लीमेंट्स आते हैं, Wipes आते हैं, सैनिटाइज़र आते हैं। तो आप कुछ भी लोगे तो केवल 99 रुपीज़ में आप लोग परचेज़ कर सकते हो। तो आप लोग चाहो तो अमेजन से परचेज़ कर लो या फिर इनके ऑफिशियल वेबसाइट से परचेज़ कर सकते हो petvit in dot com से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं क्योंकि मेन टॉपिक तो अभी बचा हुआ है। तो दोस्तों आप लोगों को पता ही है कि डॉग्स बहुत सारे टाइप के जनरली पॉटी करते हैं। हरा कर सकते हैं, ग्रे कर सकते हैं, ब्लैक कर सकते हैं, पीला कर सकते हैं और म्यूकस टाइप में कर सकते। तो इस सब टाइप का पॉटी आपका dog कर सकता है। तो जनरली जो पॉटी होता है चॉकलेटी ब्राउनिश टाइप का, ये पॉटी सबसे हेल्दी माना जाता है डॉग्स के लिए। और बाकी जितने भी पॉटी हैं, अगर इनके बारे में आपको जानना होगा तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, मैं बता दूंगा आपको। लेकिन आज के इस वीडियो में हम black potty के बारे में बात करेंगे। दोस्तों अगर black potty dog को हो रहा है तो इसका मतलब ये माना जाता है, सबसे पहला ये माना जाता है कि dog के इंटेस्टाइन में ब्लीडिंग हो रहा है, मतलब कि उसको ब्लड निकल रहा है और नीचे आते आते जो बॉडी है उस ब्लड को एब्जॉर्ब कर रहा है, जिसके वजह से जो पॉटी है वो लाल नहीं काला आता है, क्योंकि सारे ब्लड को एब्जॉर्ब करके जो बच गया ब्लड, एक्स्ट्रा ब्लड बच गया, उसको खाने में मिक्स करके जो पॉटी निकलता है वो ब्लैक निकलता है। अगर एकदम लास्ट वाले में और बहुत ज़्यादा ब्लड निकले तो ही पॉटी में ब्लड आएगा या फिर लाल कलर का आएगा। लेकिन अगर काला आ रहा है तो ये माना जाता है कि dog के स्टोमक में कहीं ना कहीं ब्लीडिंग हो रहा है। तो अब दोस्तों ये ब्लीडिंग क्यों हो सकता है, आप ये समझिए कि आपका dog कुछ अनवांटेड थिंग खा रहा हो, कोई ऐसा चीज़ खा रहा हो जिससे उसके स्टोमक में कट लग गया होगा, या फिर सीमेंट चाट रहा होगा, या फिर कोई गंदा चीज़ खा रहा होगा, गंदगी वाला चीज़ खा रहा होगा, तो इसके वजह से उसके स्टोमक में प्रॉब्लम आ रहा होगा। दूसरा ये हो सकता है कि आप लोग कोई ब्रांडेड फूड यूज़ करते होगे, कोई कंपनी वाला फूड यूज़ करते होगे, उसको खिलाने के बाद भी आपका dog potty काला कर सकता है। अब दोस्तों अगर खाना खिलाने के वजह से black potty आपका dog कर रहा है, सिर्फ खाना खिलाने के वजह से, तो वो भी मेरे अकॉर्डिंग प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है लॉन्ग टर्म में, तुरंत नहीं लेकिन लॉन्ग टर्म में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। इसलिए आप लोग ये कोशिश करिए कि एक बार दूसरा फूड ट्राई करिए, देखिए कि पॉटी कैसा आ रहा है, ब्लैक ही आ रहा है या फिर खाना चेंज करने के बाद जो dog का पॉटी है वो भी चेंज हो जा रहा है। अब दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप लोग अपने dog को क्या खाने में देते हो और उसका पॉटी कैसा आ रहा है। अब दोस्तों देखिए, अगर आपके dog में black potty आ रहा है तो मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि आप लोग अपने डॉक्टर से सबसे पहले ज़रूर कंसल्ट करिए। और एक चीज़ आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा कि अपने dog का डाइट चेंज करिए। आप लोग कुछ दिन चावल और कर्ड ही खिलाइए और फिर देखिए कि उसका पॉटी ब्लैक तो नहीं आ रहा है। अगर फिर भी ब्लैक आ रहा है तो समझिए कि पेट में कोई प्रॉब्लम है। अगर नहीं, अगर वैसे भी black potty आ रहा है तो एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिए, ये आपके प्यारे से dog के हेल्थ के लिए है। तो आप लोग कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आप लोग अपने dog को क्या खिलाते हो और उसका पॉटी कैसा होता है। तो ये था आज का हमारा प्यारा सा वीडियो, यहाँ पे एंड करते हैं। और अगर आपको dog से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो चाहिए, इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहिए, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसा ही रेड कलर में आपको नीचे सब्सक्राइब मिलेगा और बाद में बेल आइकन को दबा दीजिएगा। हमारे चैनल पे dog से रिलेटेड ऐसे ही बहुत सारी वीडियोज़ आती रहती हैं। तो दोस्तों हम लोग मिलते हैं और भी बहुत सारे वीडियोज़ में, तब तक के लिए टेक care, बाय बाय, जय हिंद।